आज बेटा बारी है practical organic chemistry के बारे में जानने की, यानी कि आपके प्रैक्टिकल्स में क्या पूछा जाता है, क्या टेस्ट है जो आना है सिलेबस में, उसके बारे में हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। Practical organic chemistry की अगर मैं आपको लेकर के चलूं, आज के सेशन में practical organic chemistry का क्या सिलेबस है पहले मैं आपको वो चीजें क्लियर कर दूंगी, पीओसी practical organic chemistry से रिलेटेड। मोर ओवर मैं आपको ये भी बता दूंगी आपके Viva में बेटा वो क्या Questions आपसे पूछ सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो मैं अगर आपको बताती हूँ सिलेबस जो प्रैक्टिकल ओसी का है, ऑर्गेनिक Chemistry का है। देखो आपका इनऑर्गेनिक Chemistry के प्रैक्टिकल्स में सॉल्ट एनालिसिस है तो वो आपको इनऑर्गेनिक वाले मैम ही बताएंगे, राइट। और रही बात तो ऑर्गेनिक की, तो ऑर्गेनिक में बेटा आपके पास मेजरली दो चीजें आती है सॉल्ट एनालिसिस को छोड़ करके। You have one more thing जो कि प्रैक्टिकल एग्जाम्स में आता है, जो टाइट्रेशन से रिलेटेड होता है, जिसमें बेटा आपको मोलैरिटी और स्ट्रेंथ पे Questions पूछते हैं वो, है ना। तो जो प्रैक्टिकल्स जिस बच्चे ने भी किए हैं, जो स्कूल में गया है, तो उसको ये आइडिया होगा। मैं टाइट्रेशन की बात कर रही हूँ तो टाइट्रेशन में मोलैरिटी स्ट्रेंथ बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। उसके अलावा सॉल्ट एनालिसिस आपका हो जाता है जो आईओसी का पार्ट है, एंड then comes your OC का पार्ट। तो ओसी के पोर्शन के अंदर आपके जो सिलेबस में टॉपिक्स है मैं आपको एक बार बता देती हूँ। पहला टॉपिक जो आपके सिलेबस में बेटा वो है प्रिपरेशन, ठीक है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की प्रिपरेशन है, तो इनकी प्रिपरेशन है, ठीक है, which is in your syllabus, जो आपको मैम ने भी करवाया होगा, आपने इनको प्रिपेयर करना है लेबोरेटरी के अंदर, तो आप सबने ये प्रैक्टिकल्स में परफॉर्म किया होगा। अब रही बात जो हम आ, समझ सकते हैं और जो हम कर सकते हैं इस क्लास के दौरान, उन चीजों पे आते हैं जहां से Viva में भी Questions आते हैं, that is test. Test of functional group आपको मैंने चैप्टर्स के अंदर भी पढ़ाए हैं दो, लेकिन बेटा ये आपके प्रैक्टिकल के अंदर भी इस पे टॉपिक है, ठीक है। आ, इस पे वो क्या करता है प्रैक्टिकल्स के केस के अंदर, आपको जब आप प्रैक्टिकल देने जाओगे तो आपके जो एग्जामिनर होंगे वो आपको कोई एक लिक्विड प्रोवाइड करवा देंगे। आ, अब वो लिक्विड जब आपको एक बीकर में डाल के देंगे तो वो बोलेंगे भी आप जा करके बताइए इसके अंदर कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है। तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा, एक टेस्ट होगा जो आपने आइडेंटिफाई करना है। तो इसका जो एम आप लिख लोग लिखते हो, अगर आपने प्रैक्टिकल्स अपने लिख रहे होंगे, जैसे कि मैं सब जानती हूँ सब बच्चों को, तो वहां पे आप एम लिखते हो, फिर आप लिखते हो रिक्वायरमेंट्स क्या क्या चाहिए आपको, फिर आप लिखते हो प्रोसीजर, फिर आप लिखते हो कंक्लूजन, फिर आप लिखते हो रिजल्ट। ऐसे ही चलता है ना। तो एम में तो आपका यही होगा भी आइडेंटिफिकेशन करनी है आपने पर्टिकुलर फंक्शनल ग्रुप की फ्रॉम अ गिवन सैंपल, जो आपको गिवन सैंपल वहां पर दिया जाएगा बेटा। अब जो भी गिवन सैंपल दिया जाएगा उसमें अपने कौन से कौन से फंक्शनल ग्रुप आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। आ, आप अनसैचुरेशन वाला देख सकते हो जो कि आपने पढ़ा भी होगा, अनसैचुरेशन वाला इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास के अंदर, ठीक है। अल्कोहलिक इलेवेंथ में पढ़ा होगा जब आपने हाइड्रोकार्बन्स देखा होगा तो। अल्कोहलिक वाला जो पोर्शन है आ, इसमें यह भी उसके अंदर OH ग्रुप प्रेजेंट है या नहीं। फिनोलिक में है, बेंजीन रिंग के ऊपर जब OH होता है उसको फिनोल बोलते हैं, तो फिनोलिक ग्रुप है या नहीं है, एल्डिहाइड ग्रुप है या नहीं, कीटोन ग्रुप है या नहीं है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है या नहीं है, या फिर प्राइमरी अमाइनो ग्रुप है या नहीं है। तो इनकी आपके सिलेबस में है आइडेंटिफिकेशन की। मैं आपको फिर से प्रोसीजर बता रही हूँ। आपको एक गिवन सैंपल दे दिया जाएगा, वो कहेगा डिस्टिंग्विश करो और ये बताओ भी इसके अंदर कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। और Viva Questions तो अभी मैं आपको बताने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको वो टेस्ट बता देती हूँ आपको कैसे परफॉर्म करने हैं, ठीक है, अगर आप पेपर में डायरेक्टली जा रहे हो बेटा तो, ठीक है। इसके अलावा जो आपके टेस्ट फंक्शनल ग्रुप के ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में प्रेजेंट है, जो है सिलेबस में, वो है कैरेक्टरिस्टिक्स टेस्ट कार्बोहाइड्रेट्स का, फैट्स का, प्रोटीन्स का प्योर सैंपल में और उनकी डिटेक्शन फूड स्टफ में, ठीक है। तो मेजरली वो आपको यही देगा, एक सैंपल दे देगा और वो आइडेंटिफाई करने को कहेगा। अब आपने क्या करना है, ये मैंने आपके सामने लिख दिया सारा प्रोसीजर बेटा, सारा प्रोसीजर मैंने मेंशन, मेंशन कर दिया है। तो सबसे पहले जो गिवन सैंपल आप देगा, आप बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करोगे। आपको जो भी गिवन सैंपल दिया जाएगा बेटा, उसमें आपने सोडियम मेटल डालना है। आपको वहां पे सोडियम मेटल का पीस मिल जाएगा, आपने वहां पे सोडियम मेटल बेटा इसके अंदर डालना है। जब आप इसके अंदर सोडियम मेटल डालोगे और आपको ब्रिस्क एफेरेंस देखने को मिलेगी, ठीक है, इसका मतलब क्या होगा, वहां कौन सा ग्रुप प्रेजेंट है, वहां पे आपका अल्कोहलिक ग्रुप प्रेजेंट है, मतलब कि वो अल्कोहल का डिस्टिंक्शन टेस्ट हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, जो भी आपको लिक्विड सोल्यूशन देंगे आपने उसका एक एम एल लेना है, उसमें सोडियम मेटल डालना है। अगर ब्रिस्क एफरेंस हो रही है एच टू गैस की, तो बेसिकली वहां पर क्या प्रेजेंट है, R O H group present है, अल्कोहलिक ग्रुप प्रेजेंट है। अगर मान लो ऐसा कुछ नहीं होता, लेट्स, लेट्स से मैम नहीं हो रहा है, मतलब झाग सी बनने लग जाती है ऐसे, ठीक है, बीकर के अंदर। अगर ऐसा नहीं हो रहा तो मतलब वहां अल्कोहलिक ग्रुप नहीं है। फिर मैम क्या करेंगे हम, अगर अल्कोहलिक ग्रुप नहीं है तो फिर आप चलोगे दूसरे टेस्ट पे। फिर क्या करोगे बेटा, आप दूसरे टेस्ट पे चलोगे। दूसरे टेस्ट में आपने क्या करना है, दो से तीन ड्रॉप्स आपने अपने लिक्विड की लेनी है। ये जो मैंने ड्रॉप लिखी है ना बेटा, ये मैंने लिक्विड की ड्रॉप लिखी है। तो आपने क्या करना है, दो से तीन ड्रॉप्स अपने लिक्विड की ही लेनी है, उसमें आपने एक M L F E C L three डालना है। क्या करना है बेटा, एक M L F E C L three, पहले आपने दो से तीन ड्रॉप लिक्विड की ली, फिर आपने फेरिक क्लोराइड डाला, F E C L three एक एम एल डाला, ठीक है, आपने उसको हीट किया। आपको अगर वॉयलेट या ग्रीन कलर बेटा देखने को मिले, कौन सा रंग मैं बोल रही हूँ, वॉयलेट यानी पर्पलिश सा शेड होता है, ग्रीन कलर या वॉयलेट कलर देखने को मिलता है, तो आपका मतलब वहां पे कैसा ग्रुप है, वहां पे फिनोलिक ग्रुप है। ये ए आर का मतलब ये होता है बेंजीन रिंग के ऊपर OH, ये फिनोलिक ग्रुप वहां पे प्रेजेंट है। और अगर वॉयलेट या ग्रीन कलर बेटा नहीं देखने को मिल रहा है, मतलब वहां पे ये ग्रुप भी नहीं है, तो आप थर्ड टेस्ट के लिए जाओगे। तो फिर से रिपीट कर रही हूँ, पहले टेस्ट में मैंने ये बोला था आपने एक एम एल लिया अपना लिक्विड जो वो आपको देगा एग्जामिनर, उसमें आपने सोडियम मेटल डाला, ब्रिस्क एफर्नेंस हुई, झाग सी बनी तो ठीक है आर ओ एच है, नहीं बनी तो आपने क्या करना है, अब आपने दो से तीन ड्रॉप्स लेनी है उसकी और F E C L three लेना है। फिर अगर वॉयलेट ग्रीन कलर आता है मतलब फिनोलिक ग्रुप वहां प्रेजेंट है। अगर ये भी नहीं होता भाई, अगर ये भी नहीं होता तो आप क्या करोगे, फिर एक एम एल में N A H C O three डालोगे, सोडियम बाइकार्बोनेट डाल दोगे। अब मैं एक आपको बात बताती हूँ, अभी एक Viva क्वेश्चन में भी आप ये देखने को मिलेगा।
दिखाती हूँ, ये रहा, चलो ये देखो, how will you distinguish between phenol and carboxylic acid. ऐसा वाइवा क्वेश्चन अभी आऊँगी इस पे। कार्बोक्सिलिक एसिड एफरनेस देगा NaHCO3 के साथ, लेकिन फिनोल नहीं देगा, फिनोल नहीं देगा। तो मतलब सीधी सी बात है, अगर आप उसमें NaHCO3 डाल दोगे और एफरनेस होगी, इसका मतलब कौन सा ग्रुप है भाई? अभी तो बताया, अभी तो बताया COH ग्रुप है। मतलब वहाँ पे मैम COH ग्रुप प्रेजेंट है। कौन सा ग्रुप प्रेजेंट है? COH ग्रुप प्रेजेंट है। अगर वो ऐसे एफरनेस NaHCO3 के प्रेजेंस में नहीं देता है, मतलब COH ग्रुप भी प्रेजेंट नहीं है। फिर आप चलोगे अपने फोर्थ वाले पॉइंटर पे, फिर किस पे चलेंगे हम? अपने फोर्थ वाले स्टेप पे। फोर्थ स्टेप में वो क्या कहता है, अभी एक एम एल आपने अपना फिर से लिक्विड लिया बेटा, आपने फिर से अपना लिक्विड लिया और इस लिक्विड में अब आपने चार से पाँच ड्रॉप्स डाल दी CHCl3 की। ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस होगा। इसमें चार से पाँच ड्रॉप आपने अपनी डाली CHCl3 की, उसके बाद उसमें आपने एक एम एल कंसंट्रेटेड HCl डाल दिया। क्या किया आपने? एक एम एल कंसंट्रेटेड HCl ऊपर से डाल दिया। फिर आपने उसमें दो M L alcoholic KOH potassium hydroxide डाल दिया, अल्कोहलिक फॉर्म में बोल रही हूँ। तो यहाँ पे अगर ऑफेंसिव स्मेल आ जाती है, ऑफेंसिव स्मेल आ जाती है, गंदी से भद्दी सी स्मेल आ जाती है मैं बोलूँगी, तो उस केस में क्या होता है, वहाँ पे NH3 ग्रुप होता है। ये ऑफेंसिव स्मेल आइसोसाइनाइड की वजह से होती है, तो वहाँ पे हम ये बोल देते हैं वहाँ पे कैसा ग्रुप है बेटा, वहाँ पे NH3 ग्रुप आपको देखने को मिल रहा है। कैसा देखने को मिल रहा है? NH3 ग्रुप। एक एम एल में चार से पाँच ड्रॉप्स अगर CHCl3 की डालोगे, ऊपर से एक एम एल HCl भी डालोगे कंसंट्रेटेड फॉर्म में, फिर अल्कोहलिक KOH भी डालोगे, अगर ऑफेंसिव स्मेल आपको मिलती है तो NH3 ग्रुप की प्रेजेंस डिटेक्ट हो जाएगी, हो जाएगी, ठीक है। अगर ये भी नहीं होता मैम, अगर ये भी नहीं हुआ तो क्या करेंगे बेटा, तो हम उसमें एक एम एल में अब क्या करेंगे, अब एक एम एल लिक्विड सोल्यूशन में टॉलेंस रिएजेंट डाल देंगे, टॉलेंस रिएजेंट डालेंगे, वार्म वाटर बाथ देंगे बेटा उसको, पानी, गर्म पानी, वार्म वाटर बाथ देंगे। देखा होगा वार्म वाटर बाथ कैसे देते हैं, है ना। तो वहाँ सिल्वर मिरर टेस्ट डिटेक्ट होगा, सिल्वर मिरर आ जाएगा। ये किसकी डिटेक्शन है, ये भी नहीं बता पाए ना तो बहुत गलत बात है। अगर आप लोग ये भी नहीं बता पाए तो बहुत गलत बात है, फिर तो चैप्टर पढ़ने का कोई फायदा ही नहीं हुआ। भाई मैम ये तो आप कैसी बात कर रहे हो, ये तो सबको पता है टॉलेंस रिएजेंट आ गए तो भाई एल्डिहाइड का टेस्ट है, है ना। तो मैम ये किसका टेस्ट है, CHO का टेस्ट है, एल्डिहाइड का टेस्ट है, मतलब वहाँ एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है। अगर मान लो ये रिएक्शन भी नहीं हो रही, मैं कहती हूँ ये रिएक्शन भी नहीं हो रही, तो क्या करेंगे मैम, तो हम क्या करेंगे, लास्ट में 0.5 ml लेंगे लिक्विड का, ये फिर से लिक्विड की बात कर रही हूँ मैं, उसमें आप 0.1 ग्राम लेंगे मेटा नाइट्रोबेंजीन का और 0.1 लेंगे डाइल्यूट NaOH। यहाँ से वॉयलेट कलर जो आपके पास आएगा वो फेड होने लग जाएगा धीरे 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 धीरे, तो वो क्या हो जाएगा, वो कीटोनिक ग्रुप का रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा, भी वहाँ पे कीटोनिक ग्रुप है। तो बेटा ये छह ही सिर्फ आपके सिलेबस में है, छह के छह मैंने आपको बता दिए हैं फंक्शनल ग्रुप वाले टेस्ट, छह के छह मैंने आपको बता दिए क्या टेस्ट है। आपने एक एम एल लेना है लिक्विड का, एन ए डालोगे ब्रिस्क एफर्नेस आई अल्कोहलिक ग्रुप है।
दो से तीन ड्रॉप्स लोगे लिक्विड का, FeCl3 डालोगे, वॉयलेट या ग्रीन कलर आ जाता है, ठीक है, तो फिनोलिक ग्रुप है। एक एमएल में NaHCO3 डालोगे, एफर्नेस आ जाएगा तो COH ग्रुप प्रेजेंट है। एक एमएल लिक्विड में चार से पांच ड्रॉप CHCl3 की डाल दोगे, एक एमएल कंसंट्रेटेड HCl डाल दोगे, दो एमएल KOH सोल्यूशन डाल दोगे, स्मेल गंदी से आएगी, C H N H three, sorry C H three बोल रही हूँ, NH3 है ग्रुप प्रेजेंट उसमें। एक एमएल में टॉलेंस रिएजेंट डालोगे, सिल्वर मिरर टेस्ट हो रहा है तो एल्डिहाइड ग्रुप है। अगर आप 0.5 ml में मेटानाइट्रोबेंजीन डालोगे, डाइल्यूट NaOH के साथ करोगे तो वो आपका कीटोनिक ग्रुप देगा, अगर वॉयलेट कलर वहां फेड होगा तो। मेरे हिसाब से अब टेस्ट वाला रोल है तो खत्म तुम कर लोगे, है ना। अब ये एक्सपेरिमेंट्स आपने बेटा क्लास में परफॉर्म किए होते हैं, तो मैंने आपको ऑब्जर्वेशन बता दिया और क्या-क्या आपने सामान लिया वो भी बता दिया। तो पेपर में आप जब इसे करके देखोगे तो आपने रिक्वायरमेंट्स में ये सारी रिक्वायरमेंट्स लिखनी है, ऑब्जर्वेशन में आपने लिखना है भी क्या-क्या चीजें आपको देखने को मिल रही है, और रिजल्ट में ये लिखना है भी कौन सा ग्रुप उसमें प्रेजेंट है। एम पता चल गया, to detect, okay, to detect which functional group is present in the following given liquid हो गया। रिक्वायरमेंट में आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे सोडियम मेटल, आप लिखोगे FeCl3 solution, आप लिखोगे CHCl3, HCl, आप लिखोगे जितना जितना आपको सामान चाहिए आप वो रिक्वायरमेंट के अंदर लिखोगे, बीकर लिखोगे, टोंग लिखोगे, वार्म वाटर बाथ लिखोगे, स्टैंड लिखोगे, ठीक है, बंसन बर्नर लिखोगे, ये सब आप रिक्वायरमेंट में लिखोगे। उसके बाद आप जब आपकी ऑब्जर्वेशन आएगी, ऑब्जर्वेशन में लिखोगे ब्रिस्क अपेयरेंस यहाँ ऑब्जर्व हुआ, वॉयलेट ग्रीन कलर आया, ये कलर फेड हुआ, वहां पे स्मेल आई, वहां सिल्वर मिरर आया, तो वो आपकी क्या होंगी ऑब्जर्वेशन। और रिजल्ट आपका क्या आएगा भी उसके अंदर ROH ग्रुप प्रेजेंट है, hence alcoholic group is present in this, confirmed, hence ये ग्रुप प्रेजेंट है कंफर्म्ड, हेंस ये प्रेजेंट है कंफर्म्ड, तो वो रिजल्ट में आ जाएगा। तो इस तरीके से आपने प्रैक्टिकल बुक्स लिखी होंगी तो आपको इन छोटी छोटी बातों का अच्छे से वहां पे क्लियरली समझ आ जाएगा, राइट। अब ये तो मैंने तुम्हें बता दिया तुमने एक्सपेरिमेंट में कैसे करना है, इसको दो मिनट का समय लो, लिख लो। फंक्शनल ग्रुप का मैंने आपको सारा बता दिया, दो मिनट का समय लो, इसे अच्छे से लिख लो। चलो अब आगे देखो, अब Viva में किस तरह के क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं, जैसे कि मोहर सॉल्ट का फॉर्मूला बता दो क्या होगा, मोहर सॉल्ट के फॉर्मूला पे क्वेश्चन आ गया। टू फोर डीएनपी टेस्ट क्या, मतलब जितने हमने टेस्ट अभी तक पढ़े हैं उस पर बेस्ड क्वेश्चन आ जाएगा। ये टेस्ट क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, two four dinitrophenyl hydrazine full form होता है। टेस्ट कौन सा है जो एल्डिहाइड और कीटोन को डिस्टिंग्विश करवाने में हेल्प करता है, तो टॉलेंस टेस्ट हो गया, फेलिंग सोल्यूशन हो गया, है ना। ये आप इस तरीके से क्वेश्चन वो Viva में पूछता है बेटा, लिखना चाहते हो लिख सकते हो। Viva के क्वेश्चन है बेस्ड अपॉन फंक्शनल ग्रुप वाले टेस्ट। मैं पूरे पूरे Chemistry के Viva के क्वेश्चंस नहीं लाई हूँ, सिर्फ ऑर्गेनिक Chemistry के रिगार्ड में लाई हूँ। बाकियों का मैं आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया दे देती हूँ क्योंकि वो अपने इनऑर्गेनिक और फिजिकल में थोड़ा बहुत चीजें पढ़ी होंगी। How will you distinguish between phenol and carboxylic acid? तो कार्बोक्सिलिक एसिड एफर्नेंस देता है NHCO3 के साथ, बट फिनोल नहीं देता है, फिनोल नहीं देता है, है ना। अब ये क्वेश्चन का जवाब कौन देगा, सिल्वर मिरर टेस्ट क्या होता है, कमेंट सेक्शन में लिखिए। What do you refer by silver mirror test? आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ये चीज बतानी है भी भाई सिल्वर मिरर टेस्ट क्या होता है।
ठीक है, सभी को क्लियर है। अच्छा, अब बेटा इसके बाद मैं बता देती हूँ बाकी जो चीजें आपकी, इसके अलावा जो आपसे पूछते हैं प्रैक्टिकल्स के टाइम पे। तो बेटा जैसे आपसे वो पूछ लेगा, आप जैसे आप, अगर आप टाइट्रेशन वाला एक्सपेरिमेंट करोगे तो भाई टाइट्रेशन क्या होता है पहली बात, ठीक है, ब्यूरेट क्या होती है, छोटी छोटी चीजों में वो पकड़ेगा आपको, ब्यूरेट क्या होती है। अच्छा, आ, इसके बाद कंडक्टोमेट्रिक टाइट्रेशन का एंड पॉइंट क्या होता है, भाई एंड पॉइंट क्या होता है, एंड पॉइंट पे वो क्वेश्चन पूछेगा। तो छोटे छोटे क्वेश्चंस वो आपसे पूछता है रिलेटेड टू आपका आ, जो प्रैक्टिकल्स है, ठीक है। मैं सारा को इंक्लूड करके एक साथ ही बता रही हूँ तो ठीक है। इसके बाद रेडिकल्स का वो पूछ लेता है, अगर मैं आईओसी की बात करती हूँ तो रेडिकल्स पे क्वेश्चन आ जाता है, एनायन केटाइंस पे क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, ठीक है, इन पे पूछता ही पूछता है। टाइट्रेशन मैंने आपको बता दिया, ब्यूरेट बता दिया, एंड पॉइंट बता दिया, रेडिकल बता दिया, हाँ ये बता दिया। इसके बाद कंडक्टोमेट्रिक टाइट्रेशन करवाने का क्या प्रोसीजर होता है, क्या चीज ऑब्जर्व करते हो, है ना, इस पे क्वेश्चन आ जाता है। हाँ जी, मोलैरिटी पे बेटा क्वेश्चन आ जाता है, मोलैरिटी कैसे कैलकुलेट करते हो, स्ट्रेंथ को कैसे डिफाइन करते हो, स्ट्रेंथ को कैसे डिफाइन करते हो, इस पे क्वेश्चन आ जाता है। बाकी अब छोटी छोटी चीजें वो आपसे पूछेगा। फंक्शनल ग्रुप क्या होता है बेटा, फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, अब एक चीज इसमें भी कंफ्यूज कर देता है वो। मुझे ये बताओ COH, CHO और CO में फंक्शनल ग्रुप कौन सा होता है? बच्चे गलती कराते हैं, बच्चे गलती कराते हैं। मुझे चैट सेक्शन में सब लोग बताएंगे कौन सा फंक्शनल ग्रुप होता है। बच्चे बोलते हैं एल्डिहाइड ग्रुप है, कीटोनिक ग्रुप है। गलत है बेटा, गलत है। उसमें C double bond O group है जो कॉमन है तीनों में, तीनों में C double bond O group common है, वही फंक्शनल ग्रुप होगा। ये तो उनका नाम आप बता रहे हो ना, carboxylic acid, aldehyde, ketone. Functional group कौन सा है? सी डबल बॉन्ड ओ, तीनों में सी डबल बॉन्ड ओ है, तो क्या बोलते हैं उसको? कमेंट्स में लिखना, ठीक है। इसके बाद आ, टेस्ट वो पूछता है भी one primary secondary tertiary amine के लिए क्या टेस्ट है डिस्टिंग्विश करने का। इसके अलावा वो आपसे ये पूछ सकता है भी टॉलेंस रिएजेंट का फॉर्मूला बताओ क्या होता है, और ये आ, क्या कहते हैं एरोमेटिक के लिए भी यूज होता है या सिर्फ एल्डिहाइड के, एलिफैटिक एल्डिहाइड के लिए यूज होता है। फिर कीटोन्स के लिए कौन सा डिस्टिंक्शन टेस्ट होता है, डिस्टिंक्शन टेस्ट पे बहुत क्वेश्चंस वो आपको घुमाएगा, ठीक है, जैसे मैंने आपको आइडिया दे दिया। तो बेटा ये सारे आपसे वो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस इस तरीके से छोटे छोटे क्वेश्चन पे वो तुम्हें अटका सकता है, बिल्कुल छोटे छोटे क्वेश्चन पे। ऐसे ही जैसे तुम्हें पता है तुम्हारे सिलेबस में टाइट्रेशन में ऑक्सैलिक एसिड का है, तो ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछेगा। तो जो तुमने एक्सपेरिमेंट किया है उसी पे बेस्ड सारे क्वेश्चन है। अब तुम एक्सपेरिमेंट करोगे, ये एक्सपेरिमेंट टाइट्रेशन का ऑक्सैलिक एसिड पे करोगे तो टाइट्रेशन बेस्ड क्वेश्चन आ गए। फिर तुमने इनऑर्गेनिक Chemistry का किया सॉल्ट एनालिसिस, तो सॉल्ट बेस्ड क्वेश्चन आ गए। फिर तुमने जब इस पे फंक्शनल ग्रुप वाले टेस्ट पे आए तो उसने फंक्शनल ग्रुप वाले टेस्ट से पूछ लिया।
बात समझ रहे हो? तो जो तुम परफॉर्म करोगे उससे रिलेटेड ही पूछेगा। इसके अलावा ये भी कंडीशन हो सकता है वो तुमसे पूछे तुम्हारा फेवरेट चैप्टर कौन सा है, हो सकता है, हो सकता है, संभावना है, लेकिन वो यहीं से पूछता है। जो आपके एक्सपेरिमेंट में आपने किया वो उसी से पूछेगा, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं आएगा, तो घबराना किसी ने भी नहीं है भाई, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं आएगा। मतलब जो तुम एक्सपेरिमेंट में करोगे उससे ज्यादा वो Viva में नहीं पूछता है। ज्यादा से ज्यादा वो ये जरूर कर सकता है, जब उसको ये पता चल जाए इस बच्चे को कुछ भी नहीं आता है, तो वो उस बच्चे से कोई ना कोई चैप्टर रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेता है, भाई तेरे को कौन सा चैप्टर तेरा प्रिपेयर है तू वो बता दे, वहां से क्वेश्चन का जवाब दे दे। वो केसेस अलग होते हैं, पर जो आप परफॉर्म करोगे उसी पे बेस्ड Viva में क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। Viva वाले क्वेश्चंस भाई किसी ने लिखने, किसी का रह गया तो लिख लो, किसी ने लिखने हैं तो किसी का रह गया है तो ये लिख सकते हैं। तो I hope so आप सबको क्लियर हो गया है। अब आपके प्रैक्टिकल्स में क्या आना है, अच्छे से प्रैक्टिकल्स देके आना और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा भी आप लोगों का, आप लोगों की तैयारी कैसे चल रही है, because जल्दी हम रिविजन भी स्टूडेंट स्टार्ट करने जा रहे हैं, है ना।